ठीक है। अब direct light अभी हम लोग यहाँ से अगर बना रहे हैं लाइट्स के ज़रिए, direct light सबको बता दूँ कि direct light होता क्या है, वो हम लोग को स्टैंडर्ड में मिलता है, ना ही वो vray का पार्ट नहीं है, ठीक है, वो स्टैंडर्ड वाला पार्ट है। स्टैंडर्ड में जो हमको मिलता है direct light, free direct light होता है, टारगेट लाइट होता है, टारगेट डायरेक्ट होता है और फ्री डायरेक्ट होता है, ठीक है। तो फ्री पे जाओ या टारगेट डायरेक्ट, दोनों में एक ही सेटिंग्स है, बट टारगेट का फ़र्क है और कुछ नहीं है। तो मैं टारगेट वाला जा रहा हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पर हम लोग इसको render मारते हैं, लाइव render करते हैं। अब बताओ कहाँ पर हमारा कुछ शार्प शेडो बन रहा है, ऐसा कुछ कुछ ब्राइटनेस को बढ़ा लेते हैं ताकि हमको अच्छे से समझे किस तरह की शार्प शेडो बन रही है, ठीक है। और ये ब्राइट कर लेते हैं, ठीक है। अभी काफ़ी शार्प शेडो आ रही है यहाँ पर, ठीक है, काफ़ी शार्प आ रही है शेडोज़। देखो इधर पे क्या होता है ना, डायरेक्शन में जो ये होता है, एक तरफ इसको ट्राई कर सकते हो, ये देखो हॉट स्पॉट बीम, इसको मैंने कम किया, इसके जो साइड साइड के जो ये है वो शेडो बनने लग गया, यानी कि रफ हो गया। फील्ड ऑफ व्यू मैं इसको चेंज करता हूँ, अभी भी इसके शेडोज़ काफ़ी ही शार्प है, राइट। अभी शेडो पैरामीटर में जाते हैं, शेडो पैरामीटर में भी यहाँ पर हमको मिलते हैं सॉफ्ट डिफ्यूज़, ओके। तो थोड़ा सा बढ़ाते हैं हम लोग सॉफ्टनेस, सॉफ्टनेस को बढ़ाने के लिए एरिया शेडो, हाँ अब आया ना, इधर पे एरिया शेडो पे मार्क किया मैंने vray, क्योंकि हम लोग vray पे काम कर रहे हैं, राइट। तो इसको हम लोग को vray के हिसाब से vray के पैरामीटर्स में भी यहाँ पर मार्क करना पड़ेगा एरिया शेडो पे। तब अब मैंने अभी एरिया शेडो पे मार्क कर दिया। अब यहाँ पर अभी मैं इसको एडजस्ट करूँ तो अभी इसके पैरामीटर में जो भी मैं चेंजेस कर रहा हूँ तो सब कुछ सारी चीज़ें हमें यहाँ पर पता चल रही है, तभी पता नहीं चल रही थी हम लोग जो भी कर रहे थे इसके। हाँ ओ सॉरी सॉरी सॉरी, मेरे को इधर पे करना पड़ेगा, इसके बाईपास में चेंज करना पड़ेगा। तो इसको अगर मैं चेंज करता हूँ, देख सकते हो कब करना है, नहीं नहीं नहीं, जैसा है वैसे रहने देते हैं।
ठीक है, देखो थोड़ा ब्लर भी हो गया, शेडो भी काफ़ी ब्लर आ गया है, सारी चीज़ें हम लोगों ने direct light में ही की हैं सारी चीज़ें। ठीक है, एरिया शेडो को फिर से अनचेक कर दिया अगर मैंने यहाँ से, फिर से शार्प बन जाएगा, क्योंकि अगर आपने vray Shadow के ऊपर पैरामीटर पे एरिया शेडो पे मार्क नहीं किया तब तक ये इसके ऊपर डेप्थ ऑफ फील्ड बनना स्टार्ट नहीं होगा, और आपने नहीं किया तो इस तरह की दिक्कतें आ सकती है जैसा आपने अभी थोड़ा टाइम पहले देखा। ठीक है,
डॉट कॉम यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।
इस तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हो आप लोग तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाजू के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।